नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त Anju Dua Gemini पुस्तक समीक्षा कार्यक्रम में आपका एक बार फिर से स्वागत। आज मैं जो पुस्तक लाई हूँ प्यारे प्यारे हमारे भोले भाले बच्चों के लिए, छैल छबीली गिलहरियाँ लघु कविता संग्रह, और ये प्यारे बच्चों के लिए इसे रचा है रूप देवगुण जी ने। आप देख सकते हैं सिरसा के सुप्रसिद्ध साहित्यकार। छैल छबीली गिलहरियाँ बच्चों के लिए है, 2021 में प्रकाशित हुई है, हार्डबाउंड में है, मूल्य मात्र दो सौ पचास रुपए, पृष्ठ 80, सुकीर्ति प्रकाशन कैथल से प्रकाशित हुई है। अब मैं रूपदेव जी के बारे में थोड़ा सा बता देती हूँ। रूपदेव जी एम ए हिंदी पंजाबी हैं, बीएड किया इन्होंने, पीएचडी मानद किया है, सेवानिवृत्त हिंदी प्राध्यापक हैं सिरसा में। इनकी मौलिक और संपादित पुस्तकें हैं पचपन। और अब मैं कृति के बारे में बात करती हूँ। बाल लघु कविता संग्रह प्रथम है ये। बाल कविता संग्रह तो बहुत है अभी, लेकिन लघु कविता संग्रह प्रथम है ये। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें प्यारी प्यारी गिलहरियों पर बहुत सारी कविताएं हैं। और इस पुस्तक को समर्पित किया है सुप्रसिद्ध वरिष्ठ बाल साहित्यकार श्री गोविंद शर्मा जी और श्री दीनदयाल शर्मा जी को। इसमें लघु कविता का स्वरूप दिया गया है। ये उन्होंने लिखा है, हमारे रूपदेव जी ने, रूपदेव गुण जी ने लिखा है। उन्होंने कहा है कि मुक्त छंद में छह से दस पंक्तियां तक ही लघु कविता होनी चाहिए, भावना प्रधान होनी चाहिए, बुद्धि तत्व प्रबल न हो, भाषा सरल हो, अलंकार हो, रस हो, बिंब हो। और ये सभी छत्तीस कविताएं हैं इसमें। प्रत्येक कविता के साथ फोटो भी है। गिलहरी, बंदर, नदी, फूल, सर्दी का मौसम, भाई बहन का रिश्ता, बगुले, चांदनी रात, ये सभी पक्षी, ये सभी विषय वस्तु हैं इन कविताओं के। इनका मानवीकरण करने से कविताएं पाठक के दिल के साथ साथ के संबंध स्थापित करती हैं। भावुक मन की कविताएं बच्चों के मन में गिलहरियों को देखकर क्या उमगता होगा बच्चों के मन में, ये इस तरह की कविताएं हैं। छोटी छोटी बातें इन्होंने अपनी कलम की उंगलियों से, उंगलियों में फंसा कर लघु कविता के पैरहन में लपेट कर पन्ने की जमीन पर सजाई हैं। बाल सुलभ मन इन पशु पक्षियों के साथ खुशी महसूस करते हैं। बाल बच्चे जो हैं वो इनकी पालना करना चाहते हैं, तभी लोग पालतू पशु पक्षी रखते हैं, क्योंकि बच्चे इनके साथ आनंद महसूस करते हैं, उन्हें खुशी मिलती है। गिलहरियां पल भर में दिखाई देती हैं, पल भर में दृष्टि की पकड़ से ओझल हो जाती हैं। इन्हें बखूबी नन्ही कविताओं में ढाला है कवि महोदय ने। प्यारे बच्चों के लिए प्यारा प्यारा तोहफा।
और अब मैं एक तो कविताएँ पढ़ देती हूँ जो प्यारी प्यारी मुझे लगी। सबसे पहली कविता है प्यारी सी, बंदरिया को आया गुस्सा। बंदरिया अपने बच्चे को लटकाए अपने साथ रही थी घूम। कभी बंदरिया की पीठ पर जा बैठता बच्चा, इतने में बंदरिया को आया गुस्सा। उसने पटका उसे ज़मीन पर और चलने लगी धीरे धीरे। बच्चे को पता नहीं क्या हुआ, वह फिर चढ़ गया उसकी पीठ पर। देखिए, इस तरह से चित्र बना रखे हैं इन्होंने। बच्चों के लिए बहुत ही आकर्षक रहते हैं। और अब मैं आपको एक दो कविताएँ और सुनाऊँगी। एक और मुझे बड़ी अच्छी लगी कविताएँ, वैसे तो बहुत बच्चों के हिसाब से इन्होंने लिखी हैं। लगती हैं सबको अच्छी, कौन? गिलहरियाँ। लॉन में है मेरे गिलहरियाँ ही गिलहरियाँ, कुछ बड़ी कुछ छोटी कुछ मध्यम सी, फुदकना ही फुदकना है इनका काम, फुर्तीलेपन के कारण ये सब लगती हैं सबको अच्छी। एक और देखिए नन्ही कविता, देखा नहीं मैंने आज तक। एक गिलहरी चढ़ी वृक्ष पर टहने से होती हुई पहुँची अंतिम टहनी पर, गई वहाँ लटक, लगी कुछ खाने, सोचती नहीं अगर गिर गई तो क्या होगा। देखा नहीं मैंने आज तक वैसे किसी गिलहरी को गिरते हुए। इस तरह की कविताएँ हैं। एक और देखिए गिलहरी के बारे में। गिलहरी से कुछ पूछना चाहता हूँ, जाता हूँ उसके पास, डर के मारे वह भाग जाती। कभी है पूंछ उठाती तो कभी गिराती, बुलाता हूँ उसको वह नहीं आती, मूछों से देखती हुई है मुस्कुराती। देखा आपने, भोली कविताएँ हैं इसमें। और आखिरी कविता इस संकलन की है, और है भाग जाती। गिलहरी कभी पूंछ ऊपर कर लेती है तो कभी नीचे, जाती है पानी के पाइप के पास और पीने लगती है पानी, फिर देखती है चारों ओर और है भाग जाती। जी हाँ दोस्तों, तो आपको कैसी लगी इनकी कविताएँ? रूपदेव गुण जी की लेखनी को शत शत वंदन। ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि इनकी लेखनी यूँ ही अनवरत चलती रहे, चलती रहे और चलती रहे। धन्यवाद दोस्तों फिर जुड़ने के लिए, और फिर मिलेंगे नई कड़ी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।